हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन के पहले दो इंपॉर्टेंट वीडियोस ज़रूर इनको स्टडी करना। दोनों वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करना। अगर आप चाहो तो फ्री STOCK MARKET CLASSES इस दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन को हिट करके यहाँ पे भी ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। कल के दिन की बात करें तो इस चैनल के ऊपर सुबह साढ़े दस बजे एक इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है, तो इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले एक ऐसे कंपनी के बारे में जिसके स्टॉक में हम लोग को जोरदार गिरावट, यस, आज यहाँ पे देखने को मिल रही है केवल एक ही दिन में। एंड यहाँ पे वही सवाल पूछे जा रहे हैं, क्या हम लोगों ने यहाँ पे होल्ड करना चाहिए या फिर एग्जिट होना चाहिए। तो चलिए उसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें ज़रूर बताऊंगा। तो सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं उस कंपनी के ऊपर। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे लगभग साढ़े दस परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट है, राइट। एंड अगर आप देखोगे तो सीधा गैप डाउन के साथ ही हम लोग को स्टार्ट होते हुए देखने को मिला एंड सिर्फ गिरावट के ऊपर गिरावट देखने को यहाँ पे मिली है। हमेशा की तरह मैं आपको एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि गिरावट के पीछे की वजह क्या है ये सबसे पहले आइडेंटिफाई करना होता है, वरना STOCK MARKET में हर एक स्टॉक में कभी ना कभी इस तरीके का बड़ा प्रेशर आता है, मतलब हमें एग्जिट ही करना पड़ेगा। तो पहले हम लोग देख लेते हैं गिरावट के पीछे की वजह क्या है। बट एक बात तो पक्का है दोस्तों कि पाँच दिन की बात करें तो आप देख सकते हैं लगभग 14 टू 15 परसेंट के बीच में गिरावट देखने को मिल रही है। एक महीने की बात करें तो सेम 10-11 परसेंट की, और छः महीने की बात करें तो मोर देन 35 परसेंट की गिरावट। तो ये बिल्कुल भी अच्छी बात यहाँ पे नहीं देखने को मिल रही है। बहुत ज़बरदस्त हम लोग को इस स्टॉक में गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो, सबसे पहले यहाँ पे ये कंपनी कौन सी है, तो ये कंपनी है दोस्तों पीबी फिनटेक। यस, यहाँ पे अभी मैं कुछ ऐसे पॉइंट्स आप लोगों को बताऊंगा जो कि हम लोग हमेशा यहाँ पे लर्निंग पर्पस के लिए इस्तेमाल करते रहते हैं। जैसे कि जो भी नई कंपनी होती है, जैसे मैं कहता हूँ कि उस कंपनी के ऊपर भरोसा रखना बहुत ही डिफिकल्ट होता है, क्योंकि ऐसे कंपनी में अगर छोटा मोटा भी अगर नेगेटिव न्यूज़ आता है तो वो बहुत ही बड़ा नेगेटिव न्यूज़ भी इजीली बन जाता है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी के फिलहाल के क्वार्टरली नंबर्स भी सिर्फ और सिर्फ हम लोग को लॉस में देखने को मिल रहे हैं। एंड जैसे कि आपको बताइए जितनी भी नई कंपनीज है, राइट, इनका सबसे बड़ा टारगेट है कि वो अपना रेवेन्यू बढ़ाए, सेल्स बढ़ाए, बट इसके चक्कर में क्या हो रहा है कि उनको बहुत ज़्यादा लॉसेस यहाँ पे हो रहे हैं। सो, ऐसे कंपनी फिलहाल तो हम लोग को बहुत ज़्यादा मुश्किल से जाते हुए देखने को मिल रही है। देखिए नेट लॉसेस भी हम लोग को, प्रॉफिट तो है ही नहीं। एंड अगर आप लोग पीएनएल भी देखोगे कंपनी का 2015 से, तो सिर्फ और सिर्फ हम लोग को लॉसेस के ऊपर लॉसेस ही देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट कौन करेगा, राइट। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, इसमें क्या इन्वेस्ट करना बुरी बात है? नहीं, ऐसी बात नहीं है। अगर आप इन कंपनी पे भरोसा रखते हैं एंड अगर इन्वेस्ट करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए तो बात ठीक है, बट अगर आप सिर्फ कंपनी का नाम देख के या फिर किसी ने बता दिया या फिर किसी के वीडियोस देख के सिर्फ अगर इन्वेस्ट करते हो तो फिर ऐसे वक्त बहुत सारे लोगों को दिक्कत यहाँ पे होती है, क्योंकि जब ये कंपनी नीचे आएगी जो कि फिलहाल देखने को मिल रही है तब प्रॉब्लम देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो दोस्तों, मैं ज़रूर आऊँगा, आप लोगों को बताऊंगा कि यहाँ पे क्या करना चाहिए, बट सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आर्टिकल के ऊपर आ चुके हैं। पीबी फिनटेक की बात करें, जो कंपनी के आप बोल सकते हैं प्रमोटर, फाउंडर, को फाउंडर देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो उनमें से दो दिग्गज हम लोग को को फाउंडर्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। उन्होंने अपने लगभग 2.4% तक के शेयर्स बेचते हुए देखने को मिल रहे हैं वाया ब्लॉक डील। तो ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है which is approximately 130 to 140 million USD। अगर इंडियन रुपी के भाषा में बात करूँ तो 1000 करोड़ तक का माल प्रमोटर ने यहाँ पे बेचते हुए हम लोग को ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। थोड़ा अभी न्यूज़ आ रहा है कि वो कम ज़्यादा यहाँ पे करने वाले, बट अल्टीमेटली अगर हम लोग बात करें तो टैगलाइन तो वही चल रही है कि प्रमोटर, कंपनी के फाउंडर, को फाउंडर्स यहाँ पे अपना माल यहाँ पे बेच रहे हैं। अभी माल बेच रहे हैं मतलब वो क्या एग्जिट ले रहे हैं, मतलब कोई गड़बड़ी है, तो ऐसी भी बात नहीं, उसके पीछे का रीज़न भी उन्होंने आपके सामने यहाँ पे रखा है, तो वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। सो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे प्रमोटर ने माल को ये बेचा है, उसके पीछे का रीज़न भी उन्होंने बताया। This proceeds from the sales, मतलब जो भी पैसा यहाँ पे आएगा उसका क्या करने वाले, are likely to be used by the founders to make tax payment towards the ESOP that are due. So यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि ईसॉप से रिलेटेड जो सारी चीज़ें देखने को मिलती है एंड उनको टैक्स यहाँ पे पे करना पड़ता है एडवांस बेसिस के ऊपर अगर हम लोग बात करें तो उसके लिए पैसा चाहिए एंड वो पैसे पाने के लिए उन्होंने अपने स्टेक यहाँ पे बेचे। ये रीज़न फिलहाल तो उन्होंने यहाँ पे बताया है। मार्केट इस रीज़न से नाखुश है जो कि हम लोग साफ-साफ यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऑल्टरनेटिव्स अवेलेबल रहते हैं। चलो बाकी लोगों की तो बात छोड़ दो, बट ये तो अगर हम लोग बात करें तो ये तो फाउंडर्स है, को फाउंडर मतलब प्रमोटर टाइप, ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। अगर ये इस तरीके के डिसीजन लेंगे तो बाकी इंस्टीट्यूशंस, रिटेल इन्वेस्टर ने क्या करना चाहिए। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोगों का कॉन्फिडेंस हम लोग को अभी फिलहाल शेक होते हुए देखने को मिल रहा है कि क्या इस कंपनी में कंटिन्यू करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। सो दोस्तों सबसे पहले मैं डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, ये कंपनी कोई मेरे पोर्टफोलियो में नहीं है। जैसे मैं कहता हूँ कि ये जितने भी नई कंपनीज है, जब ये अपने ब्रेक इवन के करीब यहाँ पे पहुँचेगी, जिसको हम लोग ब्रेक इवन पॉइंट बोलते हैं, या फिर लॉस इनका कम होगा, तब मैं इनके बारे में विचार करूंगा, चाहे मुझे महंगा खरीदना पड़ेगा तो भी, चाहे मैं जोमेटो की बात करें, कार ट्रेड की बात करें, पेटीएम की बात करें, नायका की बात करें या फिर पीवी फिनटेक की बात करें, ये कंपनियां कोई ख़राब कंपनियां नहीं है, बट ये फिलहाल क्या कर रही है, ये फिलहाल लॉस में बिजनेस कर रही है ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट कैप्चर करने के लिए। ये थीम आपको पहले समझने होनी चाहिए। अगर आप इस थीम को जाने बगैर अगर इन कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहे हो, मतलब आप तुक्का लगा रहे हो, ऐसा मैं यहाँ पे मान के चल सकता हूँ, क्योंकि इन कंपनीज का पूरा खेल इसी के ऊपर है कि पहले बाजार को जितना हो सके कैप्चर करो एंड बाद में चार्ज करो। बेस्ट एग्जाम्पल है जियो। अभी जियो ने तो फ्री में किया था, बट वैसे ही है, पहले मार्केट कैप्चर किया, बाद में अभी चार्ज कर रहे हैं। आप लोग देख सकते हो बहुत अच्छी खासी प्रॉफिटेबल कंपनी वो बन चुकी है। सो इनका भी मॉडल वैसा ही है, पहले बाजार में फैल जाओ, जितने भी, अ, इनका जो बिजनेस है उसको एक्सपांड करो एंड बाद में चार्ज करने के बाद सारी चीज़ें बिजनेस यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी दिखा देंगे वो। तो ये फिलहाल इनका प्लान चल रहा है। सो ये चीज़ें अगर आपको यहाँ पे पता है तो डेफिनेटली आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू करोगे ही करोगे। मैं इतना कह सकता हूँ दोस्तों, कंपनी में कोई फ्रॉड यहाँ पे नहीं हुआ है। सिर्फ यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं जो प्रमोटर है, फाउंडर है, को फाउंडर है, उनको पैसों की ज़रूरत थी एंड उनके पास फिलहाल तो बहुत सारे ऑप्शन थे, बट उन्होंने यहाँ पे क्या कर दिया, प्लेजिंग का ऑप्शन था, बट उन्होंने तो शेयर्स यहाँ पे सेल कर दिए हज़ार करोड़ के आसपास। तो इसीलिए ये हम लोग को प्रेशर देखने को यहाँ पे मिल रहा है।
तो दोस्तों मैं तो बस इतना ही कहना चाहूँगा, जो लोगों ने अभी तक निवेश नहीं किया है कि यहाँ पे जब तक कंपनी प्रॉफिट में यहाँ पे नहीं आती या फिर लॉस कम नहीं होता तब तक इनमें जाना ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस साबित यहाँ पे हो सकता है। कंपनी नो डाउट यहाँ पे ग्रोथ ज़रूर दिखा रही है, आप सेल्स देख सकते हो, कंपनी के सेल्स बहुत अच्छा चल रहे हैं, बट खर्चे कंपनी के इतने ज़्यादा चल रहे हैं कि कंपनी फिलहाल तो प्रॉफिट मैनेज करते हुए देखने को यहाँ पे नहीं मिल रही है। सो जब ये कंपनियाँ प्रॉफिट दिखाने के लिए करीब यहाँ पे आ जाएगी तब हम लोग इसके बारे में विचार कर सकते हैं। उसके पहले ब्लाइंडली इसमें जाना ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस साबित हो सकता है। ये भी मैंने पहले ही आप लोगों को यहाँ पे वार्न कर दिया था। आज आप देख सकते हो लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। सेम चीज़ें जैसे मैंने कहा ये बाकी के भी कंपनीज है उनके लिए भी, जो नई नई कंपनीज अभी बाजार में आई उनके लिए भी ये एप्लीकेबल यहाँ पे होते हैं। सो अगर आपके पास पीबी फिनटेक है, मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों ने यहाँ पे बहुत बड़ा मतलब रिस्क लिया है तो यहाँ पे होल्ड तो यहाँ पे करना ही पड़ेगा। मैं अगेन कह रहा हूँ ये जो कंपनीज है जिनको हम लोग अगर बात करें यूनिकॉर्न्स की बात करते हैं, इनमें अगर आप इन्वेस्ट करते हो ना तो भूल जाइए तीन चार साल के लिए, आपको बहुत लंबा खेलना है, पाँच दस साल ये कंपनियाँ बहुत बड़ा टारगेट लेकर चलती है कि बाजार कैप्चर करने के बाद ये चार्ज करना स्टार्ट करेंगे तब जाके प्रॉफिट यहाँ पे होगा। सो ये अगर थीम अगर आपको समझ में आ गई तो आप लोग ज़रूर होल्ड कर सकते हो। सिर्फ ये स्टॉक सर वापस कब ये भागेगा, तो ये इमीडिएटली भागने वाले स्टॉक्स नहीं है, आगे आने वाले क्वार्टर में भी ये कंपनियां लॉस ही करने वाली, क्योंकि इनको एक्सपांड करना है अपने बिजनेस को, मतलब बोलते हैं ना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना है और इसके लिए ये लॉस उठाने के लिए भी तैयार है। तो ये चीज़ अगर आपको समझ में आई होगी तो फिर आप लोग वो रिस्क बहुत ज़्यादा आप लोगों ने लिए, तो फिर मुझे ऐसा लगता है कि वो रिस्क अगर आपको समझ में आई तो आप लोगों को यहाँ पे होल्ड ज़रूर करना चाहिए। क्या ये और गिर सकता है? गिर सकता है, डेफिनेटली गिर सकता है, बट जैसे मैंने कहा कि अगर आपको वो रिस्क पता चल गई होगी, कौन सी रिस्क जो मैं बार बार बता रहा हूँ कि कंपनी फिलहाल सेल्स के ऊपर फोकस कर रही है, प्रॉफिट के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं है। ये एक बार सेल्स बहुत ज़्यादा उनका जो टारगेट रहेगा हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार वॉटेवर, वो रीच होने के बाद कंपनी बहुत ज़्यादा चार्जेस करना स्टार्ट करेगी, तब जाके कंपनी बहुत अच्छा पैसा कमाएगी एंड फिर जाके कंपनी के सेल्स इतने बढ़िया रहेंगे कि एक्सपेंस कम रहेंगे कि कंपनी प्रॉफिट में आ जाएगी। सो ये कंपनी का विजन है, चाहे आप जोमेटो, पेटीएम किसी की भी बात करें, राइट। तो ये चीज़ अगर आपको समझ में आई होगी तो फिर आप होल्ड कर सकते हो, वरना तो ये प्रेशर आप लोगों को और भी हावी होते हुए देखने को मिल सकता है। सो यहाँ पे देखा गया तो शेयर होल्डर कोई वैसे तो बर्बाद तो नहीं हुई, कोई फ्रॉड यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है, हाँ, बट कंपनी के ओनर आप बोल सकते हैं फाउंडर, उन्होंने ही लगभग हज़ार करोड़ के आसपास की एग्जिट किया, आप ऐसा भी बोल सकते हो, उसकी प्लानिंग चल रही है। तो ये नेगेटिव पॉइंट हम लोग को जरूर बाजार में देखने को मिल रहा है। सो आशा करता हूँ आप लोगों को सारी बातें यहाँ पे समझ में आएगी, तो चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।